The least positive value of k for which the quadratic equation 2x² plus kx minus 4 is equal to 0 as rational roots is So quadratic equation के roots का जो formula होता है अगर हमारे पास ये equation है x² plus bx plus c is equal to 0 इसके roots का formula हम ये लिखते है minus b plus minus root b² minus 4ac by 2a अब यहां पे दिया है के roots जो वो rational है तो rational और इसको बोलते है और rational किसको बोलते है तो rational means p by की form में जो numbers होते हैं वो सारे numbers और irrational का example वे से बहुत सारा होता है जैसे pi irrational है लेकिन एक irrational बहुत famous होता है जो इस question में आगा जैसे square root of non-perfect square जैसे root of 5 तो 5 perfect square नहीं है किसी का इसलिए इसका root जो होगा irrational तो ये इसमें थेरी जो थोड़ा पता होना चाहिए जो square नहीं है और उसका अगर हम root निकालने की कोशिश करेंगे तो जो answer आगा वो irrational होगा तो एसा नहीं आना चाहिए क्योंकि यहां पर root का है rational है इसका मीनिक है कि root के अंदर यहां जो भी बना है ये b square minus 4ac ये कैसा होना चाहिए ये perfect square होना चाहिए क्योंकि अगर ये perfect square नहीं होगा तो इसका root हो जाएगा irrational लेकिन हमें दिया है कि roots तो rational होगा अब फिर से हमें ये देखना होगा ये perfect square कब बनेगा जैसे इस question में अगर हम ये लिखेंगे b square, b square तो यहां पर हो जाएगा k का square minus 4 into a यहां पर है 2 x square का coefficient और c यहां पर जो ए constant हो है minus 4 तो ये perfect square बनना चाहिए इसका मेनिक है कि k square ये multiply करेंगे minus plus होगा तो ये plus ये हो जाएगा 32 k square plus 32 जो हो perfect square होना चाहिए ये भी दिया है कि k जो हो positive होना चाहिए least positive value मतलब k का value negative नहीं हो सकता है k का कुछ positive ही value में बता नहीं तो जैसे और वो भी कम से कम तो जैसे सबसे कम क्या हो सकता है 0 या 0 से थोड़ा से जाएगा तो k अगर 0 तब तो 32 होगा जैसे जैसे k का value बढ़ेगा तो वैसे ये sum भी बढ़ेगा 32 plus something अब सबसे first time ये square किसका बन सकता है तो इसका value हो जाएगा 36 first time जो होगा 6 का square इसके बाद फिर कुछ time के बाद k का value थोड़ा जादा लेंगे तो हो सकता है कि 49 बढ़े और ये 7 का square 8 का square 64 भी बनेगा कभी लेकिन हमें least positive value हमें question में पूछा है तो इसके लिए हम 32 का बस 36 करेंगे उसके लिए k square का value होना चाहिए 4 अब k square 4 कब होगा इसके लिए k का value होना चाहिए 2 minus value हम ignore कर रहे है क्योंकि हमें पहले ही पता है कि k का value positive है इसलिए k का value होना चाहिए 2 तब क्या होगा कि ये perfect square बन जाएगा इसका root भी जो irrational नहीं आएगा rational roots हैंगे इसलिए इस question का answer होना चाहिए B option